सो now Brightcom group, अब देखिए ये सेकंड वीडियो है और फर्स्ट वाले को आप अवॉइड कर दीजिए, आप चाहें तो उसको अवॉइड कर दीजिए, वो आज को रिलेटेड है, लेकिन ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि कल 28 अप्रैल है और कल मीटिंग है और आप में से एक गुट बढ़ चुका है buyback की ओर। buyback के बारे में आप जानना चाहते हैं, मेरे ख्याल से अभी जो विप्रो का buyback यहाँ पर बारह हज़ार करोड़ का आया, पॉसिबल है उसी वजह से आप यहाँ पर पूछ रहे हैं ना। तो यही यहाँ पर अगर आप पूछ रहे हैं इसकी वजह से, तो मैं आपको बताता हूँ कि buyback है यहाँ पर जो किया जाता है उसका क्या-क्या बेनिफिट मिलता है, वो सारी बातें कर लेंगे। इसके साथ साथ कल की मीटिंग में क्या ये हो सकता है या नहीं हो सकता है और buyback का असर क्या पड़ेगा अगर ये buyback लेकर आते हैं। इसके साथ साथ कल audit results क्या आने वाले हैं या नहीं आने वाले, इसके ऊपर भी देख लेते हैं। तो ज़रा पहले buyback को देखते हैं। तो बहुत सारे एक्साइटेड हो गए होंगे विप्रो के आई आ, जो सॉरी विप्रो का जो buyback यहाँ पर अनाउंस, अनाउंस हुआ है, बारह हज़ार करोड़ रुपए का यहाँ पर buyback का प्लान यहाँ पर कर दिया है यहाँ पर आ, बिल्कुल सही। और यहाँ पर, यहाँ पर ऑलमोस्ट प्राइस रखा गया है चार सौ पैंतालीस रुपये, ऑलमोस्ट 19% अभी करंट प्राइस जो चल रहा है विप्रो का उससे 19% प्रीमियम पर कंपनी शेयर प्राइस खरीदेगी। इसका मतलब क्या हुआ, ये चार सौ पैंतालीस रुपये का मतलब क्या हुआ, कंपनी इसका जो स्टॉक का प्राइस है अपना वो चार सौ पैंतालीस रुपये आंक रही है कि यार चार सौ पैंतालीस रुपये हमारा इस वक्त सही प्राइस होना चाहिए, लेकिन एक्चुअल में कंपनी का स्टॉक का प्राइस बहुत डाउन चल रहा है। तो यहाँ पर 445 यानी कि विप्रो यहाँ पर पॉसिबल है, कोशिश कर सकता है और एक लौती शायद है, ना ही टीसीएस ने किया ना ही इन्फो इन्फी ने किया है, सिर्फ और सिर्फ विप्रो है जो कि यहाँ पर buyback कर रही है, क्योंकि उसका स्टॉक का प्राइस भी कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा डाउन है, इसीलिए तो आप कहीं ना कहीं आप इसको लेकर बैठ रहे होंगे कि विप्रो का शेयर डाउन है और आप bcg का भी स्टॉक डाउन है, तो दोनों का सिमिलरिटी है बट बहुत डिफरेंस है, ह्यूज डिफरेंस है। और buyback के पे, अ, पे, अ, के ऊपर जो ना वो पहले भी हम लोग बाय बात कर चुके हैं, buyback बहुत अच्छी चीज़ है और कंटिन्यू अगर buyback होता है तो इससे बढ़िया और कोई बात नहीं हो सकती है। कंपनी अपने ही शेयर यहाँ पर जो है ना खुद खरीदती है। अब देखिए एक बात बताइए, यहाँ पर buyback तो चलो समझ में आ गया कि यहाँ पर स्टॉक मार्केट के अंदर कंपनी अपने खुद के शेयर्स परचेज करती है, buyback वापस लेती है रिटेल इन्वेस्टर बाकी बड़े-बड़े इन्वेस्टर से। आईपीओ, सॉरी आईपीओ बार-बार आ जाता है, ये buyback बहुत बड़ा है विप्रो का, लेकिन आपको क्या लगता है क्या ब्राइटकॉम ग्रुप के अंदर buyback होना चाहिए? क्या उसके पास इतना कैश रिजर्व है? जी हाँ है, तो कैश रिजर्व बिल्कुल है। अगर buyback यहाँ पर करते हैं तो 200-300 करोड़ का buyback कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, ठीक है, किसी के लिए बस मन अच्छा होना चाहिए कंपनी का। लेकिन ये हम लोग जो बात कर रहे हैं ये यहाँ पर लाएंगे, ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। ये बात यहाँ पर सबसे बड़ी बात है कि ये यहाँ पर लेके आएंगे, buyback लाने का जैसा कि मैंने कहा मन होता है, एक अंदर से ही यहाँ पर जो है ना कंपनी एक पूरा वर्किंग जो है ना एक वर्किंग प्रोसीजर रखती है कि लगातार शेयर होल्डर्स को कुछ ना कुछ देते रहो। IT stocks बहुत ज़्यादा देते हैं, इसीलिए IT stocks के पीछे लोग भागते हैं। क्यों भागते हैं? इसीलिए भागते हैं। तो अगर इनको एक नाम बनाना है इस वक्त, इतने बुरे वक्त में अगर ये buyback लेकर आते हैं या कल अनाउंस होता है कि buyback हम करेंगे, तो फिर आप ये समझ जाइएगा कि एक चमत्कार से कम नहीं होगा। अच्छा खासा प्राइस अगर इन्होंने रख दिया और buyback कर लिया तो आप ये समझ जाइएगा कि आधे से ज़्यादा दिक्कतें दूर हुई हैं। क्योंकि अगर buyback पर ये खर्चा कर रहे हैं यानी कि इनके पास पैसा है, ठीक है ना, ये बात तो क्लियर है। लेकिन वो buyback ना दूर के ढोल सुहाने जैसा यहाँ पर लगता है, क्योंकि यहाँ पर buyback करना कोई बहुत बड़ी बात भी नहीं है, लेकिन बहुत छोटी बात भी नहीं है। लेकिन कल का मुझे लगता है कि कल buyback यार बहुत बहुत चांसेस कम है buyback का। buyback है ऑलमोस्ट मैंने ज़्यादातर आते हुए देखा है क्वार्टर रिजल्ट्स के साथ। कल कोई क्वार्टरली रिजल्ट्स नहीं है। आपका इंपॉर्टेंट है 28 अप्रैल 29 अप्रैल के शाम तक आपका आना था audit results, जो कि यहाँ पर सब्सिडरी कंपनी के आने थे, वो इस वक्त इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा। अगर उनमें कुछ चूक होती है तो फिर यहाँ पर खेल बिगड़ता है, अदरवाइज यहाँ पर खेल नहीं बिगड़ेगा। इसके साथ साथ अगर ये buyback भी ले आते हैं कि buyback पर हम चर्चा कर रहे हैं, इतनी भी खबर काफ़ी है इसके लिए। और ये अगर तेईस चौबीस से पच्चीस छब्बीस रुपए पर भी buyback करेंगे ना, अगर स्टॉक से तीस परसेंट ऊपर चालीस परसेंट पर भी buyback करेंगे, वैसे इक्कीस बाईस रुपए कोई बड़ी बात नहीं है इनके लिए buyback करने में। buyback अगर लाते हैं तो फिर ये आप ये समझिएगा कि ह्यूज पॉजिटिव कहीं ना कहीं बन सकता है। तो ये रहा buyback का। लेकिन buyback के चांसेस होप में आप उसमें ढल मत जाइएगा। मैं आपसे यही कहता हूँ कि buyback की जो आप चर्चा कर रहे हैं, एक होप जगती है, ऐसे में तो एक छोटी सी एक पॉजिटिविटी काफ़ी होती है, लेकिन वो पॉजिटिविटी लाने के लिए वो buyback लाना जरूरी है। और buyback के चांसेस इस वक्त बहुत लो है। डिविडेंड के ध्यान रखिएगा, डिविडेंड का भी कंपनी ने कह दिया है कि कुछ क्वार्टर तक हम डिविडेंड नहीं देने वाले, तो ये भी एक यहाँ पर जो है ना वो बहुत पहले ही कह दिया था, वो तो आपको पता ही होगा, अगर आपको नहीं पता है तो मैंने आपको बता दिया, बहुत पहले यहाँ पर कॉन्फ्रेंस में शायद कहा गया था ये। और मैं आपको बता दूं कि buyback बहुत सारे स्टॉक्स हैं, 90% ऐसे स्टॉक्स हैं जिनके buyback प्राइसेस के पास वो स्टॉक का प्राइसेस ही नहीं पहुंचे। मतलब आप अगर टीसीएस देख लीजिए, पैंतालीस सौ के आसपास का buyback था, चार हज़ार के ऊपर ही नहीं जा पाया, ठीक है। आप यहाँ पर टेन लाख को ले लीजिए, हम लोग तो कंपेयर करते हैं टेन लाख को, बारह सौ के आसपास का buyback था, स्टॉक काम कर रहा था कुछ छः सौ सात सौ रुपये पर, वो बारह सौ जा ही नहीं पाया, आज देखिए कहाँ पर है। तो ये सारी बातें हैं, तो buyback बहुत मुश्किल होता है उसके पास जाना, लेकिन ह्यूज पॉजिटिव होता है। इसके साथ साथ एक वैल्यू पता चलती है कि इस टाइम इस स्टॉक की वैल्यू कितनी है, और वो अच्छा लगता है, वो देखने वो बहुत अच्छा लगता है।
तो अभी देखिए यहाँ पर buyback की चांसेस बहुत लो हैं, ध्यान रखिएगा, लेकिन audit results यहाँ पर चाहिए, audit results बस ये इंपॉर्टेंट है। प्रॉब्लम से निकलना इंपॉर्टेंट है, वो buyback आई बैक का वो बात की बात है। फिलहाल audit results का यहाँ पर जो है ना इंतज़ार है, कल या परसों, कल मीटिंग के बाद या फिर यहाँ पर परसों के सुबह अगर हम बात करें ना कुछ 29 अप्रैल की सुबह ही यहाँ पर 1 बजे या 1:30 बजे के आसपास यहाँ पर जो है ना ये तो अपलोड कर देते हैं सब कुछ, तो वो कहीं ना कहीं अपलोड कर सकते हैं। बाकी देखते रहेंगे, अपडेट करते रहेंगे। उम्मीद है आप पूरी बात यहाँ पर समझे होंगे buyback के लिए और यहाँ पर audit results के लिए। ऑडिट बहुत इंपॉर्टेंट है कंपेयर टू buyback. तो आपका क्या कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में कहिए, और अगर आपको इस वीडियो कोई प्रॉब्लम है, कुछ पूछना कुछ बताएं, कुछ कहना है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कहिए। और अब दीजिए मुझे वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।